हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि header and footer का यूज़ Excel में कैसे किया जाता है। लेकिन सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि header and footer क्या होता है। पेज के सबसे ऊपरी भाग को header कहा जाता है और पेज के सबसे निचली भाग को footer कहा जाता है। डॉक्यूमेंट के header and footer में उस मैटर को सेट किया जाता है जिसको हमें डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज पर शो करना होता है। header footer में हम page number, number of pages, date, time आदि जोड़ सकते हैं। तो ये हमारे पास Excel sheet है, इसमें हम header लगाने जाते हैं और footer लगाने जाते हैं। तो अभी हमें ये पता नहीं चल रहा है कि ये पेज कहाँ पे header लगाना है, कहाँ पे footer लगाना है। ये देखो यहाँ पे ये सारा डेटा यहाँ पे दिया गया है। तो इसमें कैसे header लगाना है, कैसे footer लगाना है, इसको देखने के लिए हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट ग्रुप पे जाएंगे। टेक्स्ट ग्रुप पे जाने के बाद यहाँ पे header and footer यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पेज यहाँ पे आ जाएगा और ये जो सबसे ऊपर है डॉक्यूमेंट के, इसको बोला जाता है header. तो ये जो header है ये तीन सेल में डिवाइड हो जाएगा। ये देखो एक सेल है, ये दूसरा सेल है, ये तीसरा सेल है। अगर यहाँ पे हमने कुछ लिखना है तो यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे लिखना है तो यहाँ पे लिख सकते हैं, या राइट हैंड साइड यहाँ पे लिखना है तो यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके बाद जितने भी हमारे पास पेजेस होंगे वहाँ पे header and footer बन गया होगा। ये देखो ये पेज नंबर फर्स्ट है, इसके नीचे हम यहाँ पे इसको स्क्रॉल करेंगे, ये footer लिखा होगा। ये देखो यहाँ पे footer, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो footer भी ये तीन सेल में डिवाइड हो जाएगा। ये देखो तीन सेल में ये footer डिवाइड हो गया। ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद ये देखो ये सेकंड पेज है, इसके बाद हमारे पास जितने पेज होंगे ये पेज यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद ये देखो ये तीसरा पेज है। तो इस प्रकार ये header and footer लिखने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। फर्स्ट सेल पे यहाँ पे क्लिक करेंगे header के, और यहाँ पे जैसे मैं अपने चैनल का यहाँ पे नेम लिखूँगा, ये ysgyan_tech मैंने अपने चैनल का नाम लिखा। तो ये जो है ये जितने भी डॉक्यूमेंट में पेजेस होंगे सभी पेजेस में ये आ जाएगा। तो इसको देखने के लिए ये देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे क्लिक किया, ये header यहाँ पे आ गया है। अब दूसरे पेज में देखेंगे तो दूसरे पेज में भी ये लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो दूसरा पेज है, यहाँ भी लिखा हुआ आ गया। अब तीसरा पेज ये देखो यहाँ भी लिखा हुआ आ गया।
तो जितने भी हमारे डॉक्यूमेंट के पेजेस होंगे वहाँ पे ये लिखा हुआ आ जाएगा। तो हेडर में जो भी हम लिखते हैं वो सभी पेजेस में आ जाता है। अब हम यहाँ पे हेडर में अगर सेंटर में यहाँ पे हमने कुछ लिखना है तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सेंटर वाले सेल में। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हेडर में ये जो है डिज़ाइन टैब ये बन जाता है। अगर हम यहाँ पे बार क्लिक करेंगे तो ये डिज़ाइन टैब चला जाएगा, लेकिन जब हम हेडर में यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डिज़ाइन टैब यहाँ पे आ जाएगा। डिज़ाइन टैब पे यहाँ पे क्लिक करने पर ये डिज़ाइन टैब की ये रिबन आ जाती है। इसमें हम यहाँ पे करेंगे पेज नंबर। अगर हम ये हेडर, हम चाहते हैं कि हेडर जो है इसके जो सेंटर में है यहाँ पे पेज नंबर आ जाए हर एक पेज में, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे पेज नंबर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे पेज नंबर पे क्लिक किया तो ये आ गया। यहाँ पे आने के बाद ये पेज नंबर अभी यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आया, लेकिन जब हम यहाँ पे बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेज नंबर आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये पेज नंबर यहाँ पे आ गया वन, कि ये जो पेज है जिसमें हम काम कर रहे हैं ये फर्स्ट पेज है। अब ये जितने भी हमारे डॉक्यूमेंट के पेज होंगे सभी में ये नंबरिंग आ जाएगी। दूसरे पेज में जाएंगे, ये दूसरा नंबर अपने आप ही आ जाएगा। ये देखो सेकंड पेज, इसके बाद अगले पेज पे जाएंगे, ये थर्ड पेज, अगले पेज पे जाएंगे तो फोर्थ पेज अपने आप ही आ जाएगा। यहाँ पे ये देखो फोर्थ पेज यहाँ पे नहीं आया हुआ है क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ लिखा नहीं है। अगर हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे तो फोर्थ यहाँ पे अपने आप ही आ जाएगा। ये देखो सपोज कोई नेम लिखा जैसे मोहित, ये लिखा, इसके बाद बार क्लिक किया, क्लिक करने पे ये पेज नंबर यहाँ पे अपने आप ही बन के आ गया। तो इस तरह से जितने भी हमारे पास पेजेस होंगे ये पेज नंबरिंग अपने आप ही आती जाएगी। इसको डिलीट करना है तो डिलीट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करेंगे, ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे, आ गया है number of pages. Number of pages का मतलब ये होता है कि हमारे पास कितने पेजेस है ये बताए। तो यहाँ पे इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे नंबर ऑफ पेजेस यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये बता रहा है कि हमारे पास डॉक्यूमेंट में कितने पेजेस हैं, फोर पेजेस हैं। अगर हम ये चाहते हैं ये फर्स्ट पेज है और हमारे जो टोटल पेज है फोर है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है और सभी पेजेस में आए, तो ऐसा करने के लिए पहले इसको डिलीट करेंगे। डिलीट करने के बाद हम यहाँ पे हेडर पे जाएंगे, यहाँ पे हेडर पे क्लिक किया। हेडर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेजेस वन ऑफ यहाँ पे इंटेरोगेटिव साइन यहाँ पे लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बार क्लिक करेंगे, ये देखो पेज वन ऑफ फोर, हमारे पास ये पहला पेज है ऑफ फोर यहाँ पे आ गया कि टोटल पेज जो है फोर है। इसके बाद सेकंड पेज पे जाएंगे तो वहाँ पे पेज टू ऑफ फोर आएगा। ये देखो नीचे गए हम, ये नीचे यहाँ पे देखो यहाँ पे आ गया पेज टू ओ फोर। इसके बाद नीचे जाएंगे तो उसमें लिखा हुआ आएगा थ्री ओ फोर। ये देखो पेज थ्री ओ फोर। इसके बाद और नीचे जाएंगे, अपने आप ही आएगा फोर, पेज फोर ओ फोर। तो इस प्रकार हम यहाँ पे ये पेज नंबरिंग दे सकते हैं। इसके बाद अगर इसको डिलीट करना है, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद डिलीट की प्रेस की तो यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे जाएंगे। डिज़ाइन टैब पे जाने के बाद यहाँ पे करंट डेट, अगर हम करंट डेट यहाँ पे देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे करंट डेट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेट लिखा हुआ आ जाएगा। जो हमारे सिस्टम में डेट चली होगी वही डेट यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद बार क्लिक किया तो ये डेट जो हमारे यहाँ पे सिस्टम में चली हुई है वो डेट यहाँ पे आ जाएगी। इसमें अगर हम टाइम सेट करना चाहते हैं तो हम टाइम भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसको डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद करंट टाइम, ये देखो करंट टाइम पे क्लिक किया, यहाँ पे टाइम आ जाएगा। लेकिन अभी टाइम लिखा हुआ नहीं आया। जब हम यहाँ पे बार क्लिक करेंगे तो ये टाइम जो हमारे सिस्टम में चला हुआ है ये टाइम यहाँ पे आ जाएगा और ये सभी पेजेस में आ जाएगा और ये सभी हेडर के पेजेस में आ जाएगा। ये देखो यहाँ बार क्लिक किया, ये टाइम यहाँ पे आ गया। आने के बाद सेकंड पेज पे जाएंगे, ये देखो सेकंड पेज में भी टाइम आ गया। थर्ड पेज पे जाएंगे, ये थर्ड पेज में भी टाइम आ गया। तो इस प्रकार सभी पेजेस में अगर हम टाइम सेट करना चाहते हैं तो ये टाइम भी हम हेडर में लगा सकते हैं। इसके बाद फिर हम ये फर्स्ट पेज में जाएंगे, ये फर्स्ट पेज पे गए, यहाँ पे क्लिक किया, इसको डिलीट किया, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद फिर डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और आगे है फाइल पाथ। अगर हम ये फाइल पाथ देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बार यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो हमारी जो फाइल है सी यूज़र डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट में है जो हमारी ये फाइल है और ये किस नाम से सेव है, स्टूडेंट रिकॉर्ड, इस नाम से सेव है। तो ये फाइल पाथ यहाँ पे आ जाएगा। इसको डिलीट करेंगे, ये डिलीट की, प्रेस की, डिलीट हो गई। इसके बाद फिर डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और यहाँ पे फाइल नेम, यहाँ पे फाइल नेम क्या है वो फाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा। जैसे स्टूडेंट रिकॉर्ड है तो वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे फाइल नेम पे क्लिक किया और बार यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो स्टूडेंट रिकॉर्ड फॉर ये फाइल नेम है, तो ये फाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा। तो ये भी हम यहाँ पे हेडर में लगा सकते हैं। इसके बाद इसको भी डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद आ गया शीट नेम। तो ये जो है यहाँ पे ये देखो स्टूडेंट रिकॉर्ड, ये शीट नेम है।
तो शीट नेम यहाँ पे ये देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे शीट नेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो स्टूडेंट रिकॉर्ड, ये शीट नेम है, ये शीट नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद फिर इसको यहाँ से डिलीट करेंगे, ये डिलीट की प्रेस की, ये डिलीट हो जाएगा। हेडर से ये शीट नेम डिलीट हो गया। इसके बाद है पिक्चर। अगर हम चाहते हैं कि ये जो हेडर है, हेडर के ये मिडल वाले सेल में ये कोई पिक्चर यहाँ पे आ जाए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिक्चर सेट करेंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करेंगे। पिक्चर पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट पिक्चर, कहाँ पे पिक्चर रखी हुई है, फ्रॉम ए फाइल, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ब्राउज यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे रखी हुई है, जैसे सपोज करो ये पिक्चर हमने इंसर्ट करनी है यहाँ पे हेडर में, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इमेज और इसके बाद इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। तो इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बार क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये पिक्चर आ जाएगी। तो ये पिक्चर यहाँ पे हेडर में सेट नहीं हुई, इसको सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हेडर में क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट पिक्चर, इस पिक्चर को हम इस सेल में लाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मेट पिक्चर करेंगे। तो यहाँ पे फॉर्मेट पिक्चर पे क्लिक किया, तो फॉर्मेट पिक्चर पे क्लिक करने के बाद ये देखो फॉर्मेट पिक्चर डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे हाइट यहाँ पे दी हुई है हंड्रेड और यहाँ पे विड्थ भी हंड्रेड परसेंट है, तो हम यहाँ पे हाइट और विड्थ को कम करेंगे। तो हमने यहाँ पे हाइट रखी फिफ्टीन, ये फिफ्टीन हाइट रखी और इसकी जो विड्थ है ये भी हमने यहाँ पे फिफ्टीन रखी। यहाँ पे क्लिक किया, फिफ्टीन यहाँ पे आ गया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पिक्चर जो है हेडर के ये सेंटर वाले सेल में आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे पिक्चर सेट कर सकते हैं। तो ये जो पिक्चर है डॉक्यूमेंट के हर एक पेजेस के हेडर में आ जाएगी। ये देखो ये फर्स्ट पेज है, सेकंड में जाएंगे, सेकंड के यहाँ पे हेडर में आ रही है। अब अगले पेज पे जाएंगे, ये देखो अगले पेज में भी, अगले पेज में भी ये हेडर में आ रही है। इसके बाद अगले पेज में जाएंगे तो अगले पेज में भी ये हेडर में आ रही है। तो इस प्रकार हम यहाँ पे पिक्चर भी हेडर में ये सेट कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे और डिज़ाइन टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है गो टू Footer. अगर हम Footer में कुछ लिखना चाहते हैं, जैसे सपोज करो हमने Footer में कुछ लिखना है, यहाँ पे गो टू Footer यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये Footer आ जाएगा। ये जो Footer का लेफ्ट हैंड साइड में सेल है, यहाँ पे हम डेट सेट करेंगे। ये करंट डेट यहाँ पे क्लिक किया, ये डेट यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद Footer के राइट हैंड साइड में हम यहाँ पे टाइम शो करवाने जाते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे करंट टाइम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेंटर में क्लिक किया, ये देखो करंट टाइम यहाँ पे आ जाएगा। अब हमारे पास जितने भी पेजेस है उसके Footer में लेफ्ट हैंड साइड में डेट आएगी और राइट हैंड साइड में यहाँ पे टाइम आ जाएगा। तो ये जो हमारे सिस्टम में डेट एंड टाइम चला हुआ है वो यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम नंबरिंग लगा देते हैं, जैसे यहाँ पे पेज नंबर, ये पेज नंबर यहाँ पे फर्स्ट पेज आ गया। अब दूसरे पेज के Footer में जाएंगे, ये देखो दूसरा पेज है ये, ये देखो यहाँ पे ये डेट आ गई, ये पेज नंबर सेकंड आ गया और ये टाइम आ गया। अब तीसरे पेज पे जाएंगे, इसके Footer में ये लेफ्ट हैंड साइड में ये डेट आ गई, सेंटर में ये थ्री ये आ गया और ये राइट हैंड साइड में ये टाइम आ गया। अब ये फोर्थ पेज है, इसमें भी ये Footer में डेट और ये पेज नंबर और ये टाइम आ गया। इसके बाद फिर पेज नंबर फर्स्ट पे जाएंगे, ये फर्स्ट पेज आ गया। आने के बाद यहाँ पे हेडर में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे दिया गया है डिफरेंट फर्स्ट पेज। इसका मतलब ये होता है जब हम यहाँ पे चेक करेंगे इसको, तो चेक करने पे ये जो फर्स्ट पेज है ये डिफरेंट लगेगा, यहाँ पे लिखने के लिए आ जाएगा। जो हम यहाँ पे लिखेंगे वो बाकी पेजेस में नहीं आएगा। ये देखो, जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे, पे मैंने अपने चैनल का नाम ysgyan_tech यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद क्या होगा, ये जो नेम है ये सभी पेजेस में नहीं आएगा, ये केवल इसी पेजेस में आएगा क्योंकि हमने यहाँ पे डिफरेंट फर्स्ट पेज यहाँ पे इसको चेक किया हुआ है। ये देखो, इसको देखने के लिए यहाँ पे क्लिक किया और जब हम यहाँ पे दूसरे पेज पे जाएंगे, ये देखो दूसरे पेज पे जाएंगे तो ये यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आएगा। ये देखो यहाँ पे ये लिखा हुआ नहीं आया। इसी प्रकार तीसरे पेज में ये नहीं आएगा। ये तीसरा पेज है, यहाँ पर भी ये नेम लिखा हुआ नहीं आया। इसके बाद फिर हम यहाँ पे हेडर पे क्लिक करेंगे, डिज़ाइन टैब यहाँ पे बन जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको अनचेक कर देंगे। अनचेक किया। इसके बाद सेकंड यहाँ पे ऑप्शन है different odd and even pages. तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे। चेक किया, चेक करने पर सपोज करो यहाँ पर हम ये जो फर्स्ट यहाँ पे सेल है हेडर का है, ये फर्स्ट पेज है, तो इसका मतलब ये ओल्ड पेज है। यहाँ पे मैं लिखूंगा चैनल का नाम, ये चैनल का नाम लिखा। राइट हैंड साइड का ये हेडर का सेल है, यहाँ पे पेज नंबर सेट करूँगा, ये पेज नंबर यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो ये पेज नंबर फर्स्ट आ गया। इसके बाद आगे यहाँ पे सेकंड पेज पे जाऊंगा, ये सेकंड पेज है, यहाँ पे मैं लिखूँगा अपना नेम। जैसे मैंने अपना नाम यहाँ पे लिखा, अपना नाम मैंने सेकंड पेज पे लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे पेज नंबर ये यहाँ पे सेट करूँगा। यहाँ पे डिज़ाइन टाइप पे गया और यहाँ पे पेज नंबर ये लिखा, ये सेकंड पेज आ गया। और यहाँ पे फर्स्ट पेज है ये हमारा। तो ये देखो जो ओड नंबर होंगे उसमें मेरे चैनल का नाम आएगा और जो इवन नंबर होंगे उसमें मेरा नाम आएगा। तो ये चेक करने के लिए ये देखो ये फर्स्ट पेज है। अब सेकंड पे जाएंगे, सेकंड पेज पे मेरा नाम आएगा, ये सेकंड पेज है, मेरा नाम आया। अब तीसरे पेज पे जाएंगे तो ये देखो यहाँ पे ये तीसरा पेज आ गया, यहाँ पे मेरे चैनल का नाम आया क्योंकि ये ओड पेज है। अगला इवन पेज आएगा उसमें मेरा नाम आएगा, ये देखो इवन पेज है ये, इसमें मेरा नाम आया हेडर में। और ये फोर्थ पेज ये आ गया। इसके बाद अगर हम फिफ्थ पेज पे जाएंगे तो वहाँ पे क्या आएगा, मेरे चैनल का नाम आएगा। ये देखो यहाँ पे फिफ्थ पेज ये अभी हमने यहाँ पे बनाया नहीं है। अगर हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे, सपोज करो हमने यहाँ पे कुछ लिखा अमित, तो अमित लिखने के बाद ये देखो यह हमारा फिफ्थ पेज बन गया, ओड पेज है ये, यहाँ पे मेरे चैनल का नाम आ गया। तो इस तरह से यहाँ पर हम ओड नंबर और इवन नंबर के लिए हेडर जो है अलग-अलग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ये हमारे पास फर्स्ट पेज है। इसके बाद हम यहाँ पे different odd and even pages यहाँ पे इसको अनचेक करेंगे। अनचेक करने के बाद क्या होगा, ये जो हमने यहाँ पे फर्स्ट पेज पे अपने चैनल का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, ये सभी पेजेस में अब ये आएगा। ये दूसरे पेज पे गए तो यहाँ पे ये देखो मेरे चैनल का यहाँ पे नेम आया। अब तीसरे पेज पे जाएंगे, वहाँ भी चैनल का नाम आएगा, ये देखो। तो अब हमारे पास जितने भी पेजेस हैं वहाँ पे एक ही हेडिंग आएगी। अगर हम यहाँ पे हेडर और Footer, ये देखो Footer है यहाँ पे, इन दोनों को यहाँ पे हटाना चाहते हैं तो ये क्या करेंगे, यहाँ पे हेडर पे क्लिक करेंगे। हेडर पे क्लिक करने के बाद डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और यहाँ पे हेडर पे जाएंगे और यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे। नन पे क्लिक करने के बाद ये देखो जितना भी यहाँ पे हेडिंग था वो यहाँ से हट जाएगा। और ये हमारे पास यहाँ पे Footer है, इसको भी हमने हटाना है। तो इसको हटाने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और यहाँ पे Footer यहाँ पे क्लिक करेंगे मोर बटन पे और यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे। नन पे क्लिक करने के बाद तो ये देखो जो भी हमने यहाँ पे Footer में लिखा था वो सारा यहाँ से चला गया। तो इस वीडियो में हमने हेडर और Footer के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।